साइज ट्री में आप सब भी कास फाकत हैं आगे नज़र डालते हैं आज की खास खबर पर टूजी के बाद अब आदर्श भी सी बे आई खाली हाथ पुर्सी एम चावान पर नहीं चलेगा केस टूजी घुटाले पर फैसले के बाद कॉंग्रिस के लिए एक और राहत की खबर है महराष्ट के पूर्व मुक्य मंत्री और कॉंग्रिस नेता अशोक चावान को आदर्श हाउसिंग सोसाइटी केस में मॉंबे हाई कूट से बड़ी राहत मिली है पॉंबे उचनेयाले ने बहुचच्चे तादर्श हाउसिंग घुटाला मामले में अशोक चावान पर मुकदमे को लेकर महराष्ट के राज़िपाल सी विध्या सागर राव के फैसले को शुकरवार को खारिच कर दिया उचनेयाले ने कहा कि आदर्श सोसाइटी घुटाला मामले में सी बी आई चौवान पर मुकदमा चलाने की मनजूरी मांगते वक्त उनके खिलाफ कोई नया सबूत पेश करने में नाकाम रही नेयाले ने मामले में ताजा साश पेश दिये जाने की में विफलता और मुकदमी के लिए राज़िपाल से मनजूरी मांगने के लिए सी बी आई की खिचाई भी की आपको बता दें कि अशोच चाहन उन तेरा लोगों में शामिल है जिनके खिलाफ सी बी आई ने आदश घोटाले में चार शीट दाखिल किया था आपको ये भी बता दें कि आदश हाउसिंग सोसाइटी के अपार्टमेंट कारगल युद्ध में शहीद हुए सैनिकों के परिवारों के लिए थे लेकिन नियमों का उलंगन करते हुए ये अपार्टमेंट सेनियाफसरों राजनेताओं तदनोकर शाहों को बाट दिये गए साल 2010 में ये गोटाला सामने आने के बाद माहराष्ट में सियासी तुफान खड़ा हो गया था जिसके चलते अशोग चोहान को इस्तीफा भी देना पड़ा पिछले दो दिनों के फैसलों से लगता है कि आने वाला साल कॉंग्रिस के लिए अच्छा साबित हो सकता है